भूल कर भी कभी ना करें इन चीज़ों का दान, वरना होगा भारी नुकसान। नंबर एक, झाड़ू। व्यक्ति को कभी भी झाड़ू का दान नहीं करना चाहिए। माना जाता है कि झाड़ू का दान करने से घर में मौजूद पैसा खत्म होने लगता है और आपको आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ सकता है। ऐसे में ज़रूरी है कि आप गलती से भी कभी झाड़ू का दान ना करें। नंबर दो, फटे हुए ग्रंथ और किताबें। माना जाता है कि कभी भी फटे हुए ग्रंथ और किताबों का दान नहीं करना चाहिए। इन चीज़ों का दान करना अच्छा संकेत नहीं माना जाता है। नंबर तीन, तेल। कभी भी इस्तेमाल किया हुआ तेल या ख़राब हो चुके तेल का दान नहीं करना चाहिए। माना जाता है कि अगर आप इन चीज़ों का दान करते हैं तो इससे आपको शनि देव के बुरे प्रभावों का सामना करना पड़ सकता है। शनि देव को प्रसन्न करना तो काफ़ी आसान होता है, लेकिन अगर एक बार शनिदेव आपसे नाराज़ हो गए तो इससे आपको जीवन में कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। नंबर चार, प्लास्टिक की चीज़ें। कभी भी प्लास्टिक से बनी चीज़ों का दान नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से व्यवसाय और घर में कई तरह के नुकसानों का सामना करना पड़ सकता है। नंबर पाँच, स्टील के बर्तन। कभी भी स्टील के बर्तनों का दान नहीं करना चाहिए। स्टील के बर्तन दान देने से घर में अशांति फैल जाती है। आए दिन घर में लड़ाई झगड़े होने लगते हैं और घर की सुख शांति चली जाती है। नंबर छः, बासी खाना। कभी भी किसी को खाना दान करते समय इस बात का ख्याल रखें कि यह खाना बासी ना हो, बल्कि सिर्फ ताज़े भोजन का ही दान करना चाहिए। बासी खाने का दान करने पर आपको कई तरह के नुकसानों का सामना करना पड़ सकता है। नंबर सात, नुकीली चीज़ें। कभी भी किसी को नुकीली चीज़ें जैसे चाकू या कैंची आदि का दान नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से भाग्य पर काफ़ी बुरा असर पड़ता है। इतना ही नहीं, इन चीज़ों का दान करने से घर परिवार के सदस्यों के बीच संबंध भी खत्म होने लगते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल स्टोरी टेलर हिंदी को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।